Everyone welcome back to my YouTube channel Easy Step Clear Concept. आज की जॉब की अपडेट डीआरडीओ की तरफ से रिक्रूटमेंट निकली हुई है। Research Centre imarat की तरफ से कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में डिस्कस होने वाला है। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना एंड जो भी व्यूअर्स इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले एंड साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को भी दबा दे ताकि जो भी हम वीडियो अपलोड करते हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो। चलिए डिस्कस करते हैं पोस्ट नेम की तरफ। तो यहाँ आपका graduate technician and ITI trade apprenticeship है। ये नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो यहाँ 150 वैकेंसी यहाँ अवेलेबल है। इंटरेस्टेड कैंडिडेट ज़रूर इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट की बात करें तो 25 जनवरी 2022 से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं एंड इसकी क्लोजिंग डेट की बात करें तो 7 फरवरी 2022 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। सेंट्रल गवर्नमेंट की ये जॉब से एप्लीकेशन मोड आपका ऑनलाइन रहने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस आपका मेरिट के बेस पे होने वाला है। पहले आपका मेरिट के बेस पे शॉर्टलिस्टेड होंगे कैंडिडेट, उसके बाद आपका रिटन एग्जाम एंड इंटरव्यू के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। ऑफिशियल साइट हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके लिए प्रोवाइड कर रहे हैं, आप वहां से जाकर डायरेक्ट एप्लीकेशन फॉर्म भी फिलअप कर सकते हैं। एंड अगर आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पेज को ज्वाइन करके इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ भी आप इजीली पढ़ सकते हैं। टेलीग्राम पेज की लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड अगर आप टेलीग्राम पेज को ज्वाइन करते हैं तो जो वीडियो हम अपलोड नहीं करते उसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ हम टेलीग्राम पेज पर प्रोवाइड करते रहते हैं। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो टेलीग्राम पेज को ज्वाइन करना ना भूले। डिटेल वाइज वैकेंसी की बात करें यहाँ तो ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए 40 वैकेंसी है, टेक्निकल Diploma Diploma Apprenticeship के लिए 60 वैकेंसी है एंड ITI Trade Apprenticeship के लिए 50 वैकेंसी यहाँ अवेलेबल है। टोटल 150 पोस्ट पे ये रिक्रूटमेंट निकली हुई है, जिसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें यहाँ तो Diploma में आपके पास EC, triple E, CSC, mechanical and chemical वाले अप्लाई कर सकते हैं। Diploma Apprenticeship के लिए ग्रेजुएट के लिए आपके पास बी बी टेक होने चाहिए। इसमें भी सेम ब्रांचेज एलिजिबल है, B com and B S C वाले भी ग्रेजुएट में अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेड अप्रेंटिसशिप की बात करें तो जो कैंडिडेट के पास ITI पास आउट है एनसीवीटी या एससीवीटी से, तो उसमें आपके पास fitter, turner, electrician, electronics, mechanic and welder ये आपके पास ट्रेड होना चाहिए जब भी आप आईटीआई के लिए एलिजिबल है। एज लिमिट की बात करें तो 18 से कम के स्टूडेंट इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं है। Less than 18 year of age of first January 2022, मतलब आपकी एज काउंट फर्स्ट जनवरी 2022 से काउंट होने वाली है। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ जो भी आपको सैलरी स्टाइपेंड मिलने वाला है वो ग्रेजुएट के लिए 9000 पर मंथ है, Diploma वालों के लिए 8000 पर मंथ है एंड ITI वालों के लिए यहाँ 7000 रुपये प्रति मंथ के लिए आपको सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। इंटरेस्टेड कैंडिडेट ज़रूर इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ आपका academic merit, written test and interview के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। अप्लाई करने के प्रोसेस बताऊँ तो यहाँ सबसे पहले आपको ऑफिशियल साइट पे जाना है rcilab.in पर। उसके बाद आपको होम पेज पे जाना है स्क्रीन में, फिर आपको इंगेजमेंट मिलने वाला है अप्रेंटिसशिप की। उसके बाद आप यहाँ से direct successfully complete application form fill up कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। इस चैनल पर हम डेली जॉब के रिगार्डिंग लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपके लिए प्रोवाइड करते रहते हैं, तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूले ताकि आपके एक शेयर की वजह से ये नोटिफिकेशन किसी के काम आ सकती है।